आपको यह जानकर अत्री पसंता होगी कि हमारे असोग ध्यार में अग्रसेंद भावन में 26 दिसंबर को साड़े पांस से साड़े आठ बजे तक महालक्ष्मी वर्दान दिवास मनाये जाएगा सरस्टी की उत्वत्ति से लेकर आज तक महालक्ष्मी ने किसी को कोई वर्दान नहीं दिया लेकिन ये हमारा सोभग है कि हमारे पुझ्ज श्री अगरसेंद जी को उन्होंने तीन तीन बार वर्दान दिया और आज उसी वर्दान के पीछे हमारे अगरवाल समास के लोग आज अगरनी हैं इसलिए महालक्ष्मी हमारी कुल देवी भी हैं अब इस प्रोग्राम में परिवार के साथ आकर कुल देवी का आश्रिवाद प्राप करें अपने बच्चों को इस प्रोग्राम में अवस्य लेकर आएं क्योंकि हमारी नई जनरेशन को ये पता होना चाहिए कि हम किस वनसत से हैं आपको मालूब होगा कि हम भगवान राम के वनसत से आते हैं महराज आगरसेन भगवान राम के वनसत से थे इन सब बातों को हमारे नई जनरेशन जब समझेगी तभी हमारे ये पिन परियासों का फाइदा होगा इन सब आयोजनों का मतलब सिर्फ यही है कि हम अपने आने आलि जनरेशन को अपने पुराने सिस्टम्स को समझाएं ताकि उन में वो भावना बुत्पन हो कि हम इतने बड़े वंसस, भगवान राम के वंसस से आते हैं और हमें वो ही क्वालिटीज हम में होनी चाहिए जो भगवान राम में होती थी इसी तरह मारादा अगरसेंट जी के उपर अगरवाल समाज के उपर हमारे समाज में बहुत से ब्रहांतियां हैं उन ब्रहांतियों को दूर करने के लिए आधरनिये सिरिदिशी राम गोपाल जी बेदिल वहां होंगे और वो हमारी सब ब्रहांतियों को दूर करेंगे क्योंकि कोई भी सवाल हम उनसे पूशेंगे और वो उनको जवाब देकर हमारी भ्रांतियों को ठीक करेंगे अगर भागवत के परनेता भी है और आज कल जो टीवी सीरियल चल रहा है जैस री अगरसेंग उसके डारेक्टर, प्रोडूसर और राइटर भी है इसी तरह हमें इस प्रोड़ाम में मैं दुबारा से आप सबसे विंती करता हूँ कि इस प्रोड़ाम के अंदर आप अपने बच्चों को परिवार के साथ, मित्रों के साथ अवस्याएं ताकि आपके आने से ये प्रोड़ाम बहुत अच्छे डंग से हुपाएगा और आपके आने से महालक्समी के आपको आशिरवात प्राफ्ट होगा ऐसी मेरी विंती है